आई एम पी 1059 का विदाव इस्टेचिंग ग्रोमन के लिए यह आइटम है यह बहुत क्लीम है एकदम छोटा सा जो पीछे से आपको पता ही नहीं चलेगा कि कुछ ज्यादा बाहर है और लगने के बाद बहुत अच्छा दिखेगा यह और अगर इसमें आपका मेन परदा हो त शेर परदा हो पतला तो आप यह भी यूज कर सकते हैं दोनों इश्टिक है यह फाइबर क्रिश्टल है अनब्रेकेबल और बहुत अच्छा यह इसका इश्टिक है यह इसकी एंड कैप है जो नाइलोन की है और बहुत इजली हम लोग इसको डालने के बाद लगा सकते है औ और यह एंटक आपका फैबरिक इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं करें एंड टू एंटक खाली कैप इतना सही है तो यह कैप दिखने में ऐसा दिखेगा और यह आपकी रोप की कैप है जिसमें से रोप पास होगा यह जो रड रोप की एटमेंट है इसको लगाना बहुत यह खाली प्रेस किया मैंने और लग गया एक दम एज़ी आप नहीं पर भी आप एग्जेश्ट कर सकते हैं आप कहीं पर भी इसको लोगा सकते हैं लगने के बाद यह ऐसा देखेगा और यह बहुत अच्छा मॉडल है और इसके बाद के वीडियो में आपको फैबरिक भी दिखेगा हम फैबरिक कैसे डालते हैं और यह आप शॉप पे बहुत इजीली कोई भी बंदा बना सकता है जिसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नह नहीं होगी बहुत इजीली बन जाएगा शॉप के अंदर यह गोई भी साइज में अवलेबल है आपको जो साइट चीए उसकी मिनिम्म लेंग ट्वेंटी फिट है जिससे कि आपका वेश्ट भी नहीं होगा और काम बहुत इजी हो जाएगा और एक रोमन पे इतनी आइट हुजाएगा यह अमनों विदाऊट इस्टेचिंग रोमन बना रहे है जो कैसे बनेगा वो लुग दिखा रहे है यह पैसे लाइन साइज की सबसे आप लाइन कर दो फिर एजिली स्कूस्टिप को आप इंसरेट डालिये इसके अंदर डालके इसके उपार यह हम लोग इजी ली एकडम इजी यह देखिया जो साइड में हम लोग इसको ऐसे डाल सकते हैं यह केप का लॉक हो गया और हम लोग यह पीछे जो रोमन का धागा जाने वाला है इसके बहुत इजी ली उसकी आम लोग जैसे भी चाहे उसको अजिश्ट कर सकते हैं और यह हमने बहुत जल्दी यह विदाउन इस्टेचिंग रोमन रेडी हो गया जिसको इस्टेच की बिल्कुल जरूरत नहीं है और यह दिखने में भी बहुत अच्छा दिख रहा है और यह निकलेगा भी नहीं आप इ नहीं वाला विदाउन इस्टेचिंग रोमन बन गया है और यह बैक साइड ऐसा दिखेगा इसमें से सब दागा जा रहेगा और इसली यह रोमन आपका रेडी हो गया श्टिक से और यह दिखने में ऐसा दिखेगा बैक साइड यह पीछे की साइड का